आठ महीने के बाद लोकसभा चुनाव सर पर है और news 24 आपको उन लोकसभा सीटों के बारे में ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहा है जो 2019 के लोकसभा चुनाव में Uttar Pradesh में सपा और बसपा के साथ मिलकर लड़ी गई थी। लेकिन इस बार मायावती ने पहले ही ऐलान कर दिया है कि वो 2024 का लोकसभा चुनाव अपने बूते लड़ेंगी। ऐसे में हाल के दिनों में बने INDIA और अखिलेश यादव की तरफ से दिए गए पीडीए यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक वोट बैंक क्या पश्चिमी Uttar Pradesh के उन लोकसभा सीटों पर एक बार फिर अपना जादू बिखेरेगा जो 2019 में बीजेपी को शिकस्त देने में कामयाबी हासिल कर ली थी। इस बार के खास इस पेशकश में हम आपको दिखा रहे हैं कि आखिर संभल लोकसभा जो सपा और बसपा के बूते बीजेपी को 2014 के मुकाबले 19 में चुनावी शिकस्त देने में कामयाब रही थी, इस बार क्या होगा, मतदाताओं के मन में क्या है। इसलिए ये तस्वीर देखिए, जहां पर मैं हूं, जिस गांव में, मुबारकपुर में, वहां के ग्राउंड रिपोर्ट में मतदाताओं में वो तमाम तबके हैं, अल्पसंख्यक हैं, दलित हैं, पिछड़े हैं, किसान हैं और अन्य जातियां हैं, उनका जमावड़ा यहाँ पे है और उन्हीं लोगों की जुबानी आपको ग्राउंड रिपोर्ट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर इस संभल जो अल्पसंख्यक बहुल सीट मानी जाती है, जहां से कभी मुलायम सिंह यादव चुनकर गए, रामगोपाल यादव चुनकर गए, और इस बार चर्चा है कि एमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी भी यहां से अपनी चुनावी किस्मत आजमा सकते हैं। तो इससे किसको नफ़ा होगा, किसका फ़ायदा होगा, बातचीत करने के हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं। चौधरी साहब से पहला सवाल, सर, संभल आमतौर पर मुलायम सिंह यादव रहे, रामगोपाल यादव रहे, इस बार संभल का क्या होगा जब 2019 में सपा और बसपा साथ लड़ी थी, किसान किस तरफ खड़ा है, जो बार बार कहा जा रहा है कि पीडीए, पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक का जो फार्मूला है वो किस तरीके से आगे बढ़ेगा, INDIA का क्या भविष्य होगा, एनडीए कितना भारी पड़ेगा?
इस साल क्या है कि जो सेंट्रल में सरकार बनाई हम लोगों ने, मेरा गांव है, इसमें हमेशा से वोट इस सरकार को गया, ज़्यादातर वोट। सरकार का इकबाल ख़त्म हो चुका है अब। इसी स्टेट यूपी में जब प्राइम मिनिस्टर आए थे तो प्राइम मिनिस्टर ने एक बहुत बड़ा वादा किया था हमसे। उनका वादा ये था कि गन्ने का एक एक्ट है, sugar cane control sixty six three three A, वो एक्ट ये कहता है कि पंद्रह दिन के अंदर मिल अगर भुगतान नहीं करती हैं तो पंद्रह दिन बाद पंद्रह परसेंट ब्याज से भुगतान करना होगा। देश के प्रधानमंत्री ने बागपत की रैली में सरेआम ये बात कही थी कि हमारी सरकार आप बीच में लाओ, हम पंद्रह दिन के अंदर भुगतान कराएंगे, नहीं मिल वाले जेल जाएंगे। आज भी मोदी नगर जाओ आप, आप पूरे वेस्टर्न चले आओ, आज भी फैक्ट्रियों पर हज़ारों करोड़ बकाया है, कोई ब्याज का तो सवाल ही नहीं है, भुगतान नहीं हो रहा किसी का भी। अब हम बात करते हैं तो कोई हमें जवाब नहीं देता।
लेकिन चौधरी साहब, लोग सरकार ये भी तो करिए, प्रधानमंत्री संसद में विश्वास मत में कह रहे हैं कि आप बताओ 60 साल के मुकाबले बीते 9 साल में हमसे बेहतर कौन सरकार। एमएसपी पर उसने कहा कि भाई धान का पहले कीमत देख लो, खरीफ की पहले कीमत देख लो, गन्ना जिसका वेतन का भुगतान पहले उतना ख़राब रहता था उनके कार्यकाल में देख लो। आवारा पशुओं पर आपके Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव में योगी कह रहे हैं कि आवारा पशु पहले स्लेटर हाउस में चले जाते थे, अब कम से कम उससे रेवेन्यू तो बढ़ रही है, तो फिर किसानों का क्यों समर्थन नहीं?
मैं आपको दो बात बता दूँ, मैं आपको, मैं आप क्योंकि यूपी में बैठे हैं और बड़ा स्टेट है यूपी, Uttar Pradesh पूरे भारत का एक बटे दो गन्ना पैदा करता है, गन्ना एक बटे दो आधा गन्ना।
हम्म। हम्म।
Uttar Pradesh में गन्ने का भाव क्या है? हरियाणा में तीन सौ अस्सी रुपये है, पंजाब में तीन सौ अस्सी रुपये क्विंटल है, महाराष्ट्र में करीब चार सौ रुपये है। पूरे भारत में सबसे कम गन्ने का रेट Uttar Pradesh में है कितना? तीन सौ पचास रुपये क्विंटल। अब आप ये लगा लो कि अगर यहाँ भी तीस रुपये बढ़ के मिलते हैं किसानों को, तो एक किसान जो पाँच सौ क्विंटल गन्ना सप्लाई करता है उसके खाते पंद्रह हज़ार रुपये जाते, जो हज़ार सप्लाई करता है क्विंटल की वो तीस हज़ार रुपये जाते, जो दो हज़ार करता है साठ हज़ार रुपये जाते। छः हज़ार करोड़ रुपया Uttar Pradesh सरकार ने पचास लाख सप्लायर जो किसान थे यहाँ, जिनके परिवार से करीब ढाई करोड़ बैठते हैं, वो सब हिंदू थे, वो कोई मुस्लिम नहीं है। गन्ना उत्पादक 99 परसेंट हिंदू हैं सब, उनकी जेब से निकाल के सरकार ने और 120 मिल मालिकों के खाते में डाल दिया छः हज़ार करोड़ रुपया। अब एक किसान के खाते से केवल गन्ने में निकाल लिया पंद्रह हज़ार रुपये,
किसान का समर्थन तो मिल ही रहा है ना सर मौजूदा सरकार।
कहाँ मिलेगा बताओ? अब मुझे बताओ कैसे मिलेगा? Uttar Pradesh के किसान किस पास समर्थन करेगा बताओ? आप यूपी के किसान को इन्होंने अकेले गन्ने में छः हज़ार रुपये निकाल लिया। अब एमएसपी बात पर आ जाओ आप, मक्का के एमएसपी इक्कीस रुपये है इस बार, मक्का के एमएसपी। आप सुनो, मक्का वहाँ बिक रही है आप मार्केट में, आप जाओ मंडी संभल में आए, आप आए, मक्का बिक रही चौदह सौ रुपये क्विंटल, सात सौ रुपये क्विंटल मक्का की लूट हो रही है खुलेआम स्टेट यूपी किसान की। एमएसपी का मतलब कोई नहीं है, तो एमएसपी किसी को नहीं मिल रही है।
हम्म।
मुख्यमंत्री ने ऐलान किया था चुनाव में, हम बिजली फ्री देंगे, तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे, एक पैसा फ्री नहीं हुआ, उल्टे मीटर लगा रहे हैं हमारे ट्यूबवेलों पर।
तो इस बार 24 में क्या होगा? चौधरी साहब।
चौबीस में जनता लड़ेगी इन सब के, लड़ाई पार्टी नहीं आपका ये लड़ाई, ये अब की बार पार्टी नहीं है, जो जनता भुगत रही है, किसान भुगत रहे हैं ना, उससे हम जवाब देंगे इन्हें। आप आवारा पशु आ जाओ, आप आवारा पशु आप ये देखिए, इस टाइम अगर सबसे कोई समस्या आवारा पशुओं की है, तमाम गांव के लोग खेतों में मड़िया बनी पड़ी है उनकी।
आवारा पशु पर और बात करते हैं आपसे, कुछ और लोग हैं उनसे बात करते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और क्या स्थिति है, हम आ, भाई साहब ये बताइए जनाब कि इस बार संभल में 2024 में क्या होगा? आवारा पशु के आप चौधरी साहब कह रहे थे कि समस्या जस की तस है और किसान में नब्बे पंचानवे फीसदी हिंदू हैं, बावजूद इसके हिंदुओं का आपको लग रहा है कि ध्रुवीकरण होगा नहीं होगा? पिछले बार बसपा और सपा चुनावी मैदान में साथ थी, इस बार अलग होंगे, तो इस बार संभल के अल्पसंख्यक समुदाय किधर?
अल्पसंख्यक समुदाय यहाँ किसान बिरादरी से ही ताल्लुक़ रखता है। जितना अल्पसंख्यक समुदाय संभल में है वो सब खेती किसानी के पेशे से जुड़ा हुआ है।
हम्म,
इस समुदाय के अंदर यहाँ कोई भावना ऐसी जातिवाद की नहीं है, सब भाईचारे के साथ यहाँ मिलकर रहते हैं। यहाँ जो है, जो सरकार का एक चुनावी वायदा था, न महंगाई न भ्रष्टाचार, हम देंगे स्थिर सरकार। तो स्थिर सरकार तो दे दी, न महंगाई पे कंट्रोल सरकार का और न भ्रष्टाचार पे कंट्रोल। भ्रष्टाचार तो इस सरकार में सुरसा के मुंह की तरह बढ़ा है, और महंगाई, महंगाई भी देख लीजिए। इनका वायदा था पैंतीस रुपया पेट्रोल देंगे, सौ रुपया पेट्रोल दे रहे हैं। तीन सौ पचास का सिलेंडर देंगे, आज साढ़े ग्यारह सौ रुपये का सिलेंडर दे रहे हैं। कहाँ देख लीजिए आप, ये कहाँ कामयाब, बस नफरत फैलाने में लगे हैं, लेकिन हम लोग बटने वाले नहीं हैं।
नहीं, लेकिन साहब ये बताइए कि जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि बेरोजगारी, महंगाई मुद्दा हो जाता है, लेकिन चुनाव आते आते जब होगा क्या तो यहाँ एमआईएम के ओवैसी साहब आएंगे, वो आपकी गरीबी अकलियत की बात करेंगे और फिर कहें कि आप लोगों को लोगों ने ठगा है, इस बार हमें वोट दो। बीएसपी से फिर कोई आप ही के, चूँकि बहुल इलाका है तो आप ही के अल्पसंख्यक समुदाय से कोई दूसरा कैंडिडेट होगा। इस परिस्थिति में कम से कम बीजेपी भी कहती है कि वो खुद बटे हुए तभी तो हम यूनाइट हैं।
ये तो बी टीम है, ओवैसी रहे, मायावती, ये तो बीजेपी की बी टीम है, इनके झांसे में कोई नहीं आने वाला।
तो 24 में इस बार क्या होगा संभल में?
संभल में तो जो होता चला आया है, एक बार दैवयोग से कहीं भाजपा निकल गई, भाजपा के तो हाँ, भाजपा का तो यहाँ से सुपड़ा साफी होगा।
14 में
यहाँ तो जो विपक्ष है, जो इंडिया गठबंधन का है, यहाँ से तो हम सब लोगों का समर्थन उसी के साथ रहे।
चाहे ओवैसी साहब आए या बीएसपी आए, चाहे आप ही के कैंडिडेट हो, उसमें आप लोगों का फर्क नहीं पड़ता है।
कोई आए कोई जी, कोई फर्क नहीं।
सही बोल रहे हैं?
बिल्कुल सही बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं।
हाँ,
कोई फ़र्क इस पर वोट वोटर पर नहीं पड़ेगा <clears throat> क्योंकि यहाँ किसानों को सरकार ने ठगा है।
क्या? हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे चाहे बिजली को ले लो, बिजली Uttar Pradesh में सभी प्रदेशों के मुकाबले पर महंगी मिली है किसानों को। और जो सरकार कह रही थी कि हम किसानों को बिजली फ्री देंगे, जो हमारे अभी नेताजी बता रहे थे, बिल्कुल फ्री, अभी तक किसी किसान की बिजली फ्री नहीं हुई है, बल्कि हम हमारा जो है मीटर का विरोध कर रहे हैं।
आप हमको ये बताओ, किसान आंदोलन में आप लोगों ने उतने वक्त तक आंदोलन किया, बावजूद इसके 2022 के विधानसभा चुनाव में क्या हुआ?
जी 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 जी।
किसानों का समर्थन था तभी तो बीजेपी जीती।
नहीं, किसान
24 में भी यही वो कह रहे हैं कि किसानों का समर्थन कहाँ हमको नहीं है।
नहीं, किसानों को समर्थन नहीं है। इस बार बिल्कुल विपरीत होगा और इस बार INDIA जीतेगी।
अब किसान में भी कोई जाट हो जाएगा, कोई यादव हो जाएगा, कोई उधर से लोध हो जाएगा।
नहीं नहीं, जाति बिरादरी में इन्होंने ये इस समय भी बांटने का काम कर रहे हैं और आगे भी ये पीछे भी बांटने का काम किया है, लेकिन इनकी जो चालाकी है वो उस चीज़ को हम समझ गए हैं और हम अब पूरी तरह से इकट्ठा होकर, एकजुट होकर के और INDIA को वोट करेंगे।
हम्म, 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 हम्म। INDIA को वोट करेंगे, एनडीए नहीं।
नहीं।